हाय व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों को एशिया, उसके countries, capitals, currencies, flag and location जो है वो मैं बता रहा हूँ। आप लोगों को वो हेल्पफुल होंगे साबित कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स और जो बाकी एग्ज़ाम्स होते हैं उसलिए। ये दुनिया का नक्शा है। दुनिया का नक्शा सात हिस्सों में डिवाइडेड है। ये नॉर्थ अमेरिका के हैं कंट्रीज़, ये साउथ अमेरिका के कंट्रीज़ हैं, ये अंटार्कटिका है, ये ऑस्ट्रेलिया है, ये एशिया है, ये अफ्रीका और ये यूरोप है। ठीक है, सेवन कॉन्टिनेंट्स हैं। आज मैं आप लोगों को एशिया कॉन्टिनेंट्स के जितने भी कंट्रीज़ हैं उसके कैपिटल, Currencies, फ्लैग और लोकेशन समझा रहा हूँ। तकरीबन 46 इंडिपेंडेंट कंट्रीज़ हैं एशिया में, याद रहे 46 इंडिपेंडेंट कंट्रीज़ हैं। एक जो कंट्री है ताइवान, वो थोड़ा बहुत अभी भी मतलब आ, बिल्कुल फुल्ली इंडिपेंडेंट नहीं है क्योंकि चाइना उसको तस्लीम नहीं कर रहा। बाकी 46 इंडिपेंडेंट कंट्रीज़ हैं। आए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है अफ़गानिस्तान। अफ़गानिस्तान का फ्लैग ये है। अफ़गानिस्तान का कैपिटल जो है काबुल और उसकी अफ़गानिस्तान की करेंसी जो है करेंसी जो है अफ़गानिस्तान की अफ़गान अफ़गानी अफ़गानी करेंसी है इनकी। अच्छा, लोकेशन में जाएंगे तो अफ़गानिस्तान ये है, पाकिस्तान के बिल्कुल करीब है अफ़गानिस्तान। इधर से अफ़गानिस्तान को तुर्कमेनिस्तान और ये कैस्पियन सी वगैरह ये मतलब मिलते हैं अफ़गानिस्तान को। ये अफ़गानिस्तान है, ठीक है। लोकेशन में सार्क साउथ एशियन कंट्रीज़ कहलाता है। नंबर सेकंड कंट्री है अर्मेनिया। अरे अर्मेनिया का फ्लैग ये है। This is the flag of Armenia. Capital is Yerevan and currency is Armenian dirham. Okay, this is the currency of Armenia. Okay, now we are where is the location of Armenia? Armenia's location is here near this one. Georgia जो यूरोप को भी थोड़ा बहुत मिलता है, अजरबैजान एंड तुर्की इसके करीब है बिल्कुल। यहाँ से ईरान है, कैस्पियन सी वगैरह वगैरह, ठीक है। अर्मेनिया ये दिस वन इज़ आर्मेनिया। अच्छा, ये अजरबैजान थर्ड कंट्री है। अजरबैजान का कैपिटल जो है बकू, अजरबैजान मानत करेंसी जो है और इसका फ्लैग ये है, ठीक है। अजरबैजान की लोकेशन देखते हैं हम लोग। अजरबैजान भी बिल्कुल अर्मेनिया के करीब ही है, ठीक है। ये अजरबैजान की लोकेशन थी। उसके बाद आ जाए बहरीन। बहरीन का फ्लैग, कैपिटल मनामा और करेंसी जो है बहरीनी दिनार। The currency of Bahrain is Bahraini dinar. Okay, ये अरब कंट्री है। इसकी लोकेशन देखेंगे आप लोग, बिल्कुल ये जो रेड लगा हुआ है दिस वन, ये इराक और ईरान और सऊदी अरेबिया के करीब ही है बहरीन। ओके, नेक्स्ट आ जाए बांग्लादेश। बांग्लादेश का ये ये flag, this is the flag of Bangladesh. Capital जो है ढाका एंड करेंसी है बांग्लादेश टक्का। ओके, लोकेशन आ जाए बांग्लादेश, इंडिया के बिल्कुल करीब है, इंडिया में ही है। ईस्ट पा, वेस्ट पाकिस्तान इस तरफ है, ये ईस्ट पाकिस्तान, ठीक है ना, इंडिया में ही है बांग्लादेश। ओके।
नेक्स्ट ये लोकेशन है बांग्लादेश की, एशिया का ये मैप है। अच्छा उसके बाद है भूटान। भूटान का ये flag, this is the flag and capital of the Bhutan is Thimphu and currency of the Bhutan is Ngultrum. Okay, Bhutanese Ngultrum, ठीक है। द भूटान जो है ये this one is Bhutan, ये बिल्कुल चाइना के करीब जो है उसको भूटान मतलब लोकेशन है इसका। आ जाए नेक्स्ट ब्रुनेई। ब्रुनेई का ये ये this is the flag and capital of Brunei is Bandar Seri Begawan और करेंसी जो है ब्रूनीज डॉलर, डॉलर होती है इसकी करेंसी। और ब्रूनी जो है बिल्कुल इधर इंडोनेशिया के ही करीब है, ठीक है, ब्रूनेई लोकेशन में। <clears throat> अच्छा, उसके बाद है कंबोडिया। कंबोडिया का जो है कैपिटल नॉमपेन और करेंसी जो है राइल और ये इसका फ्लैग है कंबोडिया का। कंबोडिया का पुराना नाम कंपूचिया भी है। कंबोडिया को अगर आप लोग इसमें देखेंगे, लोकेशन मैप में देखेंगे तो ये बिल्कुल आप लोगों को थाईलैंड के करीब मिलेगा और यहाँ से इसको लाओस भी है, थाईलैंड और यहाँ पे इसको वियतनाम जो है वो मिलेगा, ठीक है, कंबोडिया। <clears throat> नेक्स्ट है चाइना, फेमस कंट्री। चाइना का कैपिटल है Beijing and currency of China is Chinese yuan. Okay, China को आप लोग देखेंगे तो ये चाइना आप लोगों को मिल जाएगा, रेड लगा हुआ है इसके, ठीक है। कोरिया और जापान भी इसके करीब है, इंडिया करीब, बहुत सारे मुल्क चाइना की बाउंड्री को कनेक्ट करते हैं। चाइना ही वाहिद मुल्क है जिससे बहुत सारी बाउंड्रीज मतलब कनेक्टेड हैं, ठीक है। अच्छा, East Timor Dili capital and currency is US dollar. East Timor का जो करेंसी है यूएस डॉलर है और this is the flag of East Timor. और ईस्ट तैमूर यहाँ पे मेंशन नहीं है, मतलब नहीं दिखाया गया है। ईस्ट तैमूर यहाँ पे ही करीब है, इंडोनेशिया के इस तरफ ही है। ओके, दिल्ली। अच्छा, India very great country. India का this is the flag of India and capital is New Delhi, Indian rupee. Okay, Indian rupee very famous country. This is the India. Okay, ये बांग्लादेश के भी इंडिया में ही आता है और पाकिस्तान के बिल्कुल करीब। अच्छा, उसके बाद है Indonesia. This is the flag, Indonesia capital Jakarta, currency रुपया इंडोनेशिया। ओके, इंडोनेशिया में जजीरे बहुत हैं, आइलैंड बहुत हैं। This is the Indonesia. Malaysia और इंडोनेशिया बिल्कुल आपस में मिलते जुलते कंट्रीज़ हैं, ठीक है। लोकेशन में Iran, another Islamic country. Iran, the capital of Iran is Tehran, Iranian rial इसका जो है currency and this is the flag. Okay, Shiaism बहुत पाई जाती है ईरान में और ये लोकेशन है ईरान की, बिल्कुल अमेरिका के जो खिलाफ है ईरान, ठीक है।
This one <coughs> पूरा का पूरा। अच्छा ये सऊदी अरेबिया इसके करीब है, तुर्कमेनिस्तान, कैस्पियन सी, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान इसके पड़ोस, पड़ोसी मुल्क हैं। इराक भी इसका पड़ोसी मुल्क है। नेक्स्ट इज़ इराक इराक का कैपिटल है बगदाद, इराकी दिनार और ये फ्लैग है, this is the flag of Iraq. और इसको अगर हम लोग देखेंगे तो इराक को तो हम लोगों को ईरान के करीब ही इराक मिलेगा, this one. Iraq में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम एंड इमाम अली अलैहिस्सलाम का मज़ार भी है मौजूद। अच्छा Israel Israel the Jewish country, Jerusalem is the capital, Israeli new shekel is the currency and this is the flag of Israel. हम हम इसको लोकेशन में देखेंगे तो इसराइल हमें बिल्कुल तुर्की के करीब और यूरोपियन कंट्रीज़ मतलब कॉन्टिनेंट के में ही पाया जाएगा, लेबनान के बिल्कुल करीब है तुर्की और लेबनान के बिल्कुल करीब, ठीक है। और फ़लस्तीन भी यहीं पे मौजूद है, लेकिन वो कंट्री स्टेटस उसको कंट्री का नहीं है। अच्छा इसराइल के बाद है Japan, Tokyo capital, yen is the currency of Japan, this is the flag, ठीक है। अच्छा इसका लोकेशन में देखेंगे जापान बिल्कुल ईस्ट फॉर ईस्ट में पाया जाएगा, this one is the Japan. यहाँ से रशिया लगता है इसको और चाइना से इसका झगड़ा चल रहा है, ठीक है, जापान। अच्छा यहाँ पे हिरोशिमा और नागासाकी में बम भी गिराए गए थे, याद रहे। जॉर्डन कैपिटल अमान, ये अरेबियन कंट्री है और जॉर्डनियन दिनार और this is the flag Jordan का, ठीक है। जॉर्डन भी बिल्कुल आप लोग देखेंगे तो इराक के करीब ही पाया जाएगा, सऊदी अरेबिया और इराक के करीब, this one, okay. अच्छा उसके बाद है नेक्स्ट, सॉरी, कज़ाकिस्तान, ये 1991 में आज़ाद हुए थे इंडिया से। Kazakhstan Nur Sultan capital and tenge, Kazakhstani tenge is the currency and this is the flag of Kazakhstan. ये सेंट्रल एशिया में कहलाते हैं कंट्रीज़, पांच जो कंट्रीज़ मुसलमान मुल्क हैं। ये रशिया से आज़ाद हुए थे 1991 में, गोर्बाचोव के दौर में। अच्छा Kuwait, Kuwait city and Kuwaiti dinar, this is the flag of Kuwait. आप इसको लोकेशन में देखेंगे तो ये अरेबियन पेनिनसुला में पाया जाएगा कुवैत, ठीक है, बिल्कुल कुवैत ईरान के करीब ही है कुवैत, this one, ठीक है। अच्छा उसके बाद है नेक्स्ट, कुवैत के बाद है किर्गिज किर्गिस्तान। किर्गिस्तान का जो बिश्केक सोम इसका करेंसी है और ये फ्लैग है। ये ही भी 1991 में रशिया से आज़ादी पाई थी इन्होंने भी, और ये भी बिल्कुल तुर्कमेनिस्तान कजाकिस्तान के करीब है, सेंट्रल एशिया में पाया जाता है किर्गिस्तान, ठीक है, this one. अच्छा नेक्स्ट कंट्री है लाओस। लाओस का विएंटियाने कैपिटल और ये साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ है, इसका फ्लैग this is लाओ किप, ठीक है ना। ये एशियन एशियन जो मुल्क हैं Association of South East Asian Countries उसी में शामिल है। वेट वियतनाम थाईलैंड के करीब है, यहाँ पे म्यांमार या बर्मा इसको करीब से मिलता है और चाइना से भी थोड़ी बहुत इसकी हदें मिलती है। अच्छा लेबनान लेबनान जो है बैरूत, लेबनानीज पाउंड टोर, ये flag this is the flag. Lebanon में तीन हुकूमतें पाई जाती हैं, अहल तशी, अहल सुन्नत और एल क्रिश्चियंस की हुकूमत। ये इसराइल के बिल्कुल करीब है। हिजबुल्लाह की वजह से भी लेबनान बहुत मशहूर है। हसन नसरुल्लाह जो शियाइज़म के बहुत बड़े लीडर हैं, वो भी यहाँ पे पाए जाते हैं, ठीक है। अच्छा उसके बाद है मलेशिया। मलेशिया मुसलमानों का मुल्क है और ये के this is the flag और कुआलालंपुर इसका कैपिटल है and Malaysian ringgit is the currency और मलेशिया इंडोनेशिया के बिल्कुल करीब है, ठीक है। This one is the Malaysia, ठीक है। यहाँ से इसको थाईलैंड पड़ता है, ऊपर से मलेशिया को। अच्छा उसके बाद है मालदीव्स, मुसलमान कंट्री है। This is the flag, capital Male, माल मेल या मेली इसको बोलते हैं और रुफैया इसका करेंसी है। और ये भी जजीरे हैं दो तीन, मालदीव्स अरब कंट्रीज़ को ही कहलाते हैं, मतलब अरब ही है यहाँ पे मौजूद, ठीक है, अमीर होते हैं यहाँ के। अच्छा मंगोलिया, उलान बेतर, मंगोल बहुत मशहूर है। Ulan Bator capital and currency is tugrik और ये this is the flag. और मंगोलिया जो है रशिया और चाइना के बीच में पाया जाता है। This is Mongol, Mongol are very famous mean tribes you can say. अच्छा म्यांमार, इसका बर्मा पुराना नाम था, नेप यादव और बर्मीज़ कियाट और फ्लैग, this is flag. Rohingya मुसलमानों का जो कत्लेआम हुआ था, या म्यांमार में ज़्यादातर बुद्ध रहते हैं, तो म्यान ये रोहिंग्या मुसलमानों का जो केस चला था ये भी यहाँ पे चला था। ये बिल्कुल करीब है इंडिया के और थाईलैंड और लाओस इसको लगते हैं और चाइना भी लगता है इसको, म्यांमार। इसको ईस्ट एशिया कंट्री कहा जाता है, South East Asia country sorry. अच्छा नेपाल, नेपाल सार्क कंट्रीज़ है, ये साउथ एशियन कंट्रीज़ है। इसका खटमंडू, कठमंडू कैपिटल है and the rupee is the currency. ये इसका फ्लैग है, this is the flag of Nepal, ठीक है। नेपाल बिल्कुल चाइना के करीब पाया जाता है और इंडिया के करीब, ठीक है। This is the Nepal, China और इंडिया से इसके बॉर्डर्स मिलते हैं। सार्क का कंट्री है ये, this is eight countries है सार्क में। अच्छा नॉर्थ कोरिया, नॉर्थ कोरिया का this is the capital Pyongyang और North Korean won. South Korea और नॉर्थ कोरिया का वोन है, दो कोरियन दो कंट्रीज़ हैं। ये चाइना को साथ हेल्प करता है, फेवर करता है। साउथ कोरियन जो है वो यूएसए को फेवर करते हैं। आप इसको देखेंगे बिल्कुल चाइना के नीचे वाले हिस्से पे है, मतलब ये, ठीक है। This is the North Korea, sorry this is the North Korea और नीचे वाला साउथ कोरिया है, ऊपर वाला हिस्सा चाइना से जो कनेक्ट है वो नॉर्थ कोरिया है। अच्छा Oman and other Arabian countries, ये फ्लैग है इसका। Muscat is the capital and currency is Omanian riyal. Okay, ये ओमान आपको मिलेगा यहाँ पे, this one.
बिल्कुल ये वाला ओमान है, अरेबियन पेनिनसुला में ये यमन और इसके बाद ओमान है, ठीक है। अच्छा उसके बाद है पाकिस्तान। पाकिस्तान का ये फ्लैग है, कैपिटल है इस्लामाबाद, पाकिस्तानी रुपी, ठीक है ना। ये पाकिस्तान आप लोगों को इंडिया, अफ़गानिस्तान, ईरान और चाइना की बॉर्डर मिलती है, ये पाकिस्तान है, ठीक है। अच्छा उसके बाद है पाकिस्तान का कराची फेमस सिटी है। फिलीपाइंस जो है, ये फिलीपाइंस फिलीपाइंस जो है एक मुल्क है, मनीला इसका कैपिटल है, पेसो इसका करेंसी है। ये भी फार ईस्ट कंट्री कहा जाता है, एशियन कंट्रीज़ में फार ईस्ट कंट्रीज़ जो है वो कहा जाता है इसको, ठीक है ना, फिलीपाइंस को। This is the Philippines, ये देख लें आप लोग फिलीपाइंस, this one, okay, ये है, ठीक है। अच्छा उसके बाद है कतर। कतर का कैपिटल है दोहा, कतरी रियाल, और this is the flag of Qatar, और ये अरेबियन कंट्रीज़ कहलाता है। बिल्कुल ये देखो पर्शियन गल्फ में मौजूद है कतरी रियाल, कतर सॉरी। अच्छा नेक्स्ट है सऊदी अरेबिया। ये इस्लाम मुसलमानों का, जहाँ पे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए थे, और सऊदी रियाल और रियाज इसका कैपिटल है, और this is the flag, और ये बिल्कुल इस अरेबियन पेनिनसुला का, this is the Saudi Arabia, Iran और इसके इराक इसके करीब है बिल्कुल, ठीक है, यमन और इसके। This is the Singapore, Singapore का सिंगापुर ईस्ट कैपिटल है, और डॉलर जो है वो सिंगापुर का है करेंसी, और ये फ्लैग है। ये मलेशिया और इंडो मलेशिया के करीब ही पाया जाता है, इंडोनेशिया इसको करीब लगता है, ये देख लें सिंगापुर लाल रेड लगा होगा। अच्छा उसके बाद है साउथ कोरिया। साउथ कोरिया का सियोल जो कैपिटल है, एंड साउथ कोरियन वोन, और this is the flag of South Korea. और ये भी आप लोगों को साउथ कोरिया जो है, ये नीचे वाला हिस्सा साउथ कोरिया का है, ऊपर वाला हिस्सा नॉर्थ कोरिया का है, ठीक है। श्रीलंका, श्रीलंका का जो कैपिटल है सरी श्री जयवर्धनेपुरा कोटे, श्रीलंकन रुपीज़, और this is the flag. और ये आप लोगों को एक जजीरे नुमा सैलून जिसको बोलते थे श्रीलंका मिलेगा इंडिया के बिल्कुल नीचे, ओके। अच्छा सीरिया शाम को बोलते हैं, और इसका दमश्कश बिल्कुल पुराना कैपिटल है दुनिया का, और सीरियन पाउंड जो है इसका करेंसी है, और this is the flag. और ये आप लोगों को तुर्की के, ईरान के बिल्कुल करीब भी, मतलब तुर्की के बिल्कुल करीब ही मिलेगा ये आपको सीरिया, ठीक है। This is the Syria, Iraq के करीब, सॉरी this one. अच्छा उसके बाद है ताइवान। ताइवान जो है ये छोटा चाइना वो भी इसको बोला जाता है, छोटू चाइना। ताइवान एक इंडिपेंडेंट कंट्री खुद को कहता है, लेकिन चाइना कहता है कि नहीं, इसका कैपिटल जो है ताइपी, और Taiwan dollar, new Taiwan dollar इसका करेंसी है। और ये बिल्कुल छोटी छोटू छोटू चाइना बोला जाता है इसको, बिल्कुल ये ताइवान है।
अच्छा नेक्स्ट जो है ताजिकिस्तान दुशांबे इसका कैपिटल है एंड सोमानी इसका करेंसी है, ये फ्लैग है। ताजिकिस्तान सेंट्रल एशिया में पाया जाता है एंड ये 1991 में जो आज़ाद हुए थे पांच मुल्क रशिया से, मुसलमान मुल्क जो हुए थे। अच्छा थाईलैंड का बैंकॉक के दिस इज़ द फ्लैग और थाई भात इसका करेंसी है और ये बिल्कुल थाईलैंड आपको एशियन कंट्री जो है ना साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज जो एशियन कंट्रीज जो उसको बोला जाता है दिस इज़ थाईलैंड ठीक है। म्यांमार इसके करीब है, लाओस इसके करीब है। तुर्की तुर्की जो है वो अंकारा और तुर्किश लिरा इसका ये फ्लैग है। तुर्की आप लोगों को मिलेगा बिल्कुल ये रशियन कंट्री यूरोपियन कंट्रीज़ भी कहा जाता है इसको, आधा हिस्सा यूरोपियन का है, यूरोप का है, आधा हिस्सा तुर्की का है, वो एशिया का है इसका, लास्ट में यूरोप कॉन्टिनेंट से मिलता है ये। तुर्कमेनिस्तान ये भी 1991 में ये रशिया से आज़ाद हुआ था, मुसलमान मुल्क है। अशगाबाद और मानत जो है इसका कैपिटल है, ठीक, और करेंसी है सॉरी, और ये भी आप लोगों को सेंट्रल एशिया में मिलेगा तुर्कमेनिस्तान। पांच कंट्री सेंट्रल एशिया में कहलाया जाते हैं, ठीक है। अच्छा U A E United Arab Emirates, इसका अबू धाबी कैपिटल है, ये धर्म करेंसी है, दिस इज़ द फ्लैग, और ये सऊदी अरेबिया के बिल्कुल करीब मिलेगा आप लोगों को पर्शियन गल्फ में, ठीक है। दिस वन सात इसकी स्टेट्स हैं, सेवन स्टेट्स हैं। अबू धाबी, दुबई मशहूर है, शारजा, अजमन, रास अल खैमा, ठीक है ना। अच्छा उज़्बेकिस्तान ये भी 1991 में आज़ाद हुआ था इन रशिया से, और ये इसका ताशकंद और सोम इसका करेंसी है, और ये आपको मिलेगा उज़्बेकिस्तान दिस वन, ठीक है। सबसे ज़्यादा सेंट्रल एशिया का बड़ा कंट्री जो है उसको उज़्बेकिस्तान है। लास्ट उसके बाद नेक्स्ट वेंटिया वियतनाम, वियतनाम जो है हनोई, वियतनामीज़ डोंग, और ये इसका फ्लैग है। वियतनाम वाले वो लोग जो बड़े बहादुर हैं, यूएसए और फ्रांस से लड़े थे, और ये कम्युनिस्ट टाइप के लोग हैं, जनरल ग्याप यहाँ के थे, और ये है वियतनाम, ठीक है। आप लोगों को चाइना के नीचे मिलेगा था, लाओस के करीब। यमन, यमन मुस्लिम कंट्रीज़ है, यहाँ पे हूसी शियाज रहते हैं, मतलब वो शिया है, ज़्यादातर उनकी हुकूमत है हूसी, और सना इसका कैपिटल है, यमनी रियाल, ठीक है ना, जैदी शिया है वो। ये यमन है जो अमेरिका सऊदी अरेबिया से भी लड़ता है, सऊदी अरेबिया वाले देवबंद हैं, और यमनी जो है शिया है, ये सऊदी अरेबिया वाले और ओमान के करीब है, ठीक है। यही कंट्रीज़ थे 76 एशियन कंट्री और 46 एशियन कंट्रीज़ थे। उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। एंड अगर आप लोगों को मज़ीद वीडियोज़ जो है मैं अपलोड करूँगा। Thank you very much.